एक बार ये देख लेते हैं ना पहले,
हम्म।
है ना, ये वाली पॉइंट पे बात हो रही है, इसको एक बार हम समझ लेते हैं कि CBI seeks help from US authorities to retrieve deleted data in Sushant Singh Rajput death case. ठीक है, तो ये कब की खबर है? ये खबर है अपने 8 नवंबर 2021। तो 8 नवंबर 2021 की ये खबर है, तो इससे मान के चलो कि 15-20 दिन मान लूं मैं कि भाई पहले CBI ने भेजा हो, या एक महीना पहले भी मैं मान लेता हूँ।
अ, सोम भाई और एक चीज बोलता हूँ, इसके चार पांच महीने भी पहले भी सेम ही न्यूज आया था।
सेम न्यूज आया था ना कि वो हेल्प मांगने जा रहा है।
हाँ, और ये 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 वाला जो इंडिया टुडे छापा है ये हिंद, हिंदुस्तान टाइम्स का देख के ये छापा हुआ है।
ठीक है, ठीक है, वो आठ
बहुत क्रिटिसाइजेशन मिला था उसको, हिंदुस्तान टाइम्स को, कि ये मतलब गुमराह करने का कोशिश।
ठीक है, ठीक है, वो ठीक है। न्यूज पर, न्यूज के ऊपर एक बार बात करें कि जो
अरे मीडिया चैनल बहुत गुमराह किया है इस केस में।
बात ये हो रही है, बात ये हो रही है कि यहाँ पे CBI ने हेल्प मांगी यूएस से, लेकिन क्या है अब उसको एक बार बोल लेते हैं, जो अभी आयुष भाई बता रहे थे, ये देख लो।
हाँ, ये पढ़ लेते हैं। हम्म।
The CBI has sought help under the Mutual Legal Assistance Treaty, जिसको MLAT कहा जाता है, a legal agreement between two or more countries for the purpose of gathering and exchanging information in an effort to enforce public or criminal laws. चलिए जी, ठीक है, तो इसमें क्या मांग रहे हैं, जो भी डिलीट डाटा हुआ है गूगल Facebook से, है ना, ईमेल से, वो सारी चीजें इन्हें वापस चाहिए।
हम्म।
अब इसके ऊपर जो अभी जस्ट ये इन्होंने भेजा, चलिए एम MLAT की जो बात हो रही है, ये क्रिटिसाइज्ड है क्यों? क्योंकि इसको तीन से मतलब साढ़े तीन साल लगभग आप मान के चलो, तीन साल मान के चलो लग जाते हैं, है ना। तो तीन साल अगर ये इसको जवाब आने में लगेंगे तो CBI Conclude कैसे करेगा? एक्चुअल में पॉइंट है, आप खुद सोचिए।
अच्छा एक चीज मुझे समझ में नहीं आई कि को ये एनसीबी को मैं देखा कि जिन जिन लोगों का को सम्मन भेज के बुला करके उनके सेल फोन्स, उनके लैपटॉप, टैबलेट सबको ले करके क्या करती थी कि अहमदाबाद भेज देते, वहाँ पे बहुत बड़ा फॉरेंसिक है।
हाँ। अहमदाबाद भेजा है, हाँ।
तो CBI CBI वालों ने क्या सुशांत का फोन अहमदाबाद भेजा डेटा रिट्रीव करने के लिए, जो उन लोग को Facebook और गूगल के आगे नतमस्तक होना पड़ रहा है?
नहीं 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 नहीं, आप समझे नहीं आयुष भाई। Facebook और ये जो गूगल का है ना, ये जो डेटा मांग रहे हैं, ये वो नहीं है कि आप समझ रहे हो ये रिट्रीव नहीं हो सकता। पहली चीज, जो ऑनलाइन क्लाउड पे रहा ना, वो कंपनी ही दे सकती है।
हाँ, ये एक्चुअली what
ये आप मोबाइल से रिट्रीव नहीं कर सकते। आजकल एन्क्रिप्शन आ चुका है, तो वो रिट्रीव नहीं होगा कुछ भी। जो भी उनकी चैट हिस्ट्री है, ईमेल है।
एन्क्रिप्शन और प्लस Facebook का व्हाट्सएप का प्राइवेसी प्रोटेक्शन बहुत हाई रहता है। मतलब ऐसा है ना कि अगर को मतलब बहुत ज्यादा प्रोसेस से गुजरना पड़ता है रिट्रीव कराने के लिए।
हम्म। और एक चीज और बता दूं आयुष भाई, ये जो आप चैट्स देख रहे हो ना जो रिया की निकल के आई है, ये ऐसा नहीं है कि सर्वर साइड से उठाया है एजेंसी ने, नहीं, इन्होंने कभी स्क्रीनशॉट लिए थे खुद ने, ठीक है, ये खुद स्क्रीनशॉट लिए और उसको डिलीट मार दिए बाद में। अब हो सकता है वो मिरांडा ने सबके फोन लिए थे, ये जरूरी नहीं है रिया के फोन में मिले होंगे, किसी और ने स्क्रीनशॉट लिया होगा, ठीक है। तो इन सब के फोन से जो डेटा डिलीट हुआ उनको रिट्रीव किया गया, तो वो तो इनके पास है, लेकिन सर्वर साइड से ही नहीं उठा सकते, है ना। वैसे भी कंपनियां नहीं देती, तो उसके लिए लीगल प्रोसेस है, तो वो ये कर रहे हैं। अब उसमें तीन से साढ़े तीन साल लगेंगे, तो आप ये तो मान के चलो कि तीन से साढ़े तीन साल तो खाएंगे, ठीक है।